प्रदेश उपाध्यक्ष ने की प्रेस्वारता काशिपूर के गंगे बाबा उदासी न खाड़ा आश्रम में बुध्वार को मगवान शीराम शिला दर्शन कारिक्रम को लेकर एकम सनातम भारत दल के प्रदेश उपाध्यक्ष डॉक्टर आर के महाजन ने अपने महानगर अध्यक्ष हरिश जोशी महानगर एकम शक्ती की वीना शर्मा और एकम शक्ती प्रदेश अध्यक्ष रमा शर्मा के साथ मिलकर एक प्रसवारता की गई जिसमें प्रदेश उपाध्यक्षत्वारा बताया गया है कि पहला अफसर है जहां हिंदू सनातन धर्मियों को बगवान शीराम के समय बनाए गए रामसितु के निर्मार से जिन शिलाओं को पानी में रास्ता बनाने के लिए डाला गया था उसी में से एक शिला के दर्शन के लिए गंगे बाबा उदासी नखाड़ा आश्रम में 25 फरवरी रविवार को 11 बजे दर्शन के लिए लाया जा रहा है जो शीराम जी का नाम लिखने पर उसी तरह पानी पर तैरता रहेगा वही सनातम धर्म के लोग इस शिला का पहली बार दर्शन में पूजा अर्चना कर सकेंगे साथी दर्शन के लिए आने वाले श्रधालों के लिए प्रसाद की भी वैवस्ता रहेगी जिनकों की पुरा च्छेत जानता है आप हमारे संग्रक्षा की रूप में यहां पर हैं रमा शर्मा जी एकम शक्ति की महानगर की हमारी महामन्ति है मैं येकम सनातन भारत दल का प्रदेश के उपाज़क्षेवर्ग में काम कर रहा हूं मेरे बगल में शंकर समझ बैठे हैं जो कि वरिष कारी करता है जो आज की प्रस्तापी प्रेस वारता है आप सबने सुना होगा कि भगवान शीरी राम स्रेताजिग में जब हूए थे त तो आतताई रामन को उसका मारने के लिए उसका वद करने के लिए उनको एक राम सेतू एक पुल चाहिए था जो की रामेश्रम से होके यलंका जिससे जा सके तो जो वो पुल बनाता जो राम सेतू बनाता उनमें जो पत्थर प्रियुक्त के गए थे उन पत्थरों को जब लोग डालते थे समुत्र में तो दूब जाते थे तो फिर क्या किया हमारे वांदरों ने लल नी जो वहां के इंजीनिर थे उन्होंने उन पत्रों पे शिरी राम लिखा और उनको जब जल में डाला तो वो दूबे नहीं वो तैरते रहे तो ऐसे पत्र जिन से के राम से तू बना और जित पर चल कर प्रभु शिरी राम लक्षमर जी और उनकी पूरी वानर से ना जो लंका गई थी वहां जाकर उन्होंने उस आत्रतारी रामन का वद्ध किया और सनातन धन की रक्षा की उन उस पुल पर जिन पत्थरों के या जिन शिराओं का प्रयोग हुआ था ज कि 25 परवरी को दिन में 11 बजे शिरी क्योंगे बाबा आश्रम में वह आरांचिला हिंदु समाज के अले दर्शन के लिए रखे जाएगी आप सब चानूर होता है साथ स्रावतन सानूर होता है कि आप आएं उसके दर्शन करें मुजन करें और कोड़ के बादी करें